Hello friends, welcome to Safalta Mantra. Good morning. आज सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें कि आज हम लोग कवर करने वाले हैं पर्यावरण अध्ययन, यानी कि ईवीएस के अंतर्गत जो हमारा सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है, जिससे लगभग आपके दो से तीन क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ व संगठन, यानी कि जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, जैसे आपका UNO हो गया, इसके अलावा आपका बिम्स्टेक हो गया, अरब लीग, यानी कि जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन से संबंधित क्वेश्चन हो सकते हैं उन सभी को हमने इसके अंतर्गत रखा है और लगभग इसमें आपको 40 क्वेश्चंस मिलेंगे। जल्दी से जल्दी देखते हैं, आप लोग भी अंत तक देखिएगा और क्वेश्चन के आंसर जरूर दीजिएगा। इसी 40 क्वेश्चंस में से आपके दो क्वेश्चन 100% पूछे जाएंगे, चाहे वो आपका डी ट्रिपल एस बी का पेपर हो, चाहे आपका यूपी टेट का पेपर हो या कोई अन्य एग्जाम हो, ज़रूर आपको यहीं से क्वेश्चंस मिलेंगे, इसलिए अंत तक देखिएगा। और डेली इसी प्रकार की क्लासेस को पाने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके पास में लगे हुए बॉक्स में ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। निम्न देशों में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत सुरक्षा परिषद में हमने आपको पांच स्थायी सदस्य देश बताए थे, तो उसमें आपको इसमें से बताना है कौन सा नहीं है। फ्रांस, जर्मनी, चीन या फिर यूनाइटेड किंगडम, जल्दी से बताइएगा। तो दोस्तों देखिए, फ्रांस, चीन, यूनाइटेड किंगडम ये तो आपने सुने होंगे, उसके अंतर्गत आते हैं, लेकिन जर्मनी इसका स्थायी सदस्य देश नहीं है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सुरक्षा परिषद के अंतर्गत पांच स्थायी सदस्य देश हैं, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशियाई प्राथमिक व्यवहार व्यापार समझौता साप्टा का औपचारिक उद्घाटन कब हुआ था? तो दोस्तों दक्षिण एशियाई एक व्यापार संगठन है, समझौता है साप्टा, और इसका औपचारिक उद्घाटन सात दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे, तिरानवे, पचानवे या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका देखिए सी नंबर ऑप्शन है, सात दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे को इसका औपचारिक उद्घाटन किया गया था, याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन की और निम्न में से किसका संबंध संयुक्त राष्ट्र से नहीं है? तो इनमें से किसका संबंध संयुक्त राष्ट्र संघ UNO से नहीं है वो आपको बताना है। सामान्य सभा, एमनेस्टी इंटरनेशनल, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय या फिर ट्रस्टीशिप काउंसिल, किसका संबंध नहीं है? थर्ड नंबर क्वेश्चन है। और दोस्तों बी नंबर ऑप्शन में देखिए लिखा है एमनेस्टी इंटरनेशनल, इस प्रकार का कोई भी शब्द संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत ना ही उसके कोई मुख्यालयों में आता है, ना ही कोई संस्था के लिए आता है। तो बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, जो कि इससे संबंधित नहीं है। दोस्तों मेन बात आपको यहाँ याद रखनी होती, नहीं है या फिर हाँ है, क्या पूछा गया है।
अगला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एपेक का पूर्ण रूप क्या है? एपेक भी कुछ देशों का संगठन है, इसका आपको पूर्ण रूप बताना है क्या होता है। Asia for peace and economic cooperation, Asia pact for environment control, Asia Pacific economic control, Asia Pacific economic cooperation. तो दोस्तों एपेक का फुल फॉर्म आपको बताना है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन है और ये एक एशिया पैसिफिक इकोनॉमिकल कोऑपरेशन है। एशिया और पैसिफिक यानी कि इन दोनों कह सकते हैं महाद्वीपों के मध्य इकोनॉमिक कोऑपरेशनल का एक संगठन बनाया गया है। इसका आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है सीआईए किस देश की जासूसी संस्था है? सभी को मालूम होगा दोस्तों सीआईए किस देश की संस्था है? रूस की, इंग्लैंड की, भारत की या फिर यूएसए की? जल्दी से बताइएगा। एक इंटेलिजेंस एजेंसी है तो ये कहाँ की है? फाइव नंबर क्वेश्चन है और दोस्तों ये अमेरिका की है, यूएसए, यूनाइटेड यूएसए की है, ठीक है दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, तो याद कर लीजिएगा यूएसए की है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने, इब्सा फोरम में सम्मिलित नहीं है। इब्सा फोरम में इनमें से कौन सा देश सम्मिलित नहीं है? ब्राजील, भारत, चीन या फिर दक्षिण अफ्रीका? जल्दी से बताइएगा, ज़्यादा फुल फॉर्म या ज़्यादा अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको बेसिक क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, वही आप लोग कवर करते रहिए, तैयार करते रहिएगा। तो दोस्तों सिक्स नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, चीन इब्सा का सम्मिलित नहीं है, इब्सा के अंतर्गत नहीं आता है। तो इतना क्लियर हो गया होगा। चलिए बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पर। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन कहाँ स्थित है? विश्व बौद्धिक संपदा संगठन जल्दी से बताइएगा, न्यूयॉर्क में, लंदन में, पेरिस में या फिर जेनेवा में? जल्दी से बताइएगा कौन सा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो सेवन नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन है, जेनेवा में स्थित है और ये एक, एक संयुक्त राष्ट्र संघ की ही एक संस्था है, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा में, पेरिस में, रोम में या फिर न्यूयॉर्क में? ये भी संयुक्त राष्ट्र संघ की एक संस्था है और इसका मुख्यालय भी जेनेवा में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ के ऊपर हैंड रिटन नोट्स की क्लास आपके लिए पहले लेकर आए थे, लेकिन यदि आप लोग चाहते हैं दोबारा फिर से आपको बताया जाए, पढ़ाया जाए पूरा, क्योंकि दो अंक हंड्रेड परसेंट आपके यहाँ से हर बार पूछे जाते हैं, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उसकी क्लास भी आपको जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करेंगे। अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यूपी टेट में तीन से चार बार क्वेश्चन आया है, जेनेवा में, हेग में या फिर लंदन में या फिर पेरिस में। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है यूएन के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण भूमिका रखने वाले संगठनों में से एक है और इसका मुख्यालय हेग में है। यहाँ सभी अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे, दो देशों के बीच हुए हुए मुद्दे रखे जाते हैं, जैसे कि अभी भारत पाकिस्तान के मध्य कुलभूषण जाधव को लेकर मुद्दा चल रहा है, उनको पाकिस्तान में फांसी दे दी गई थी जासूसी के आरोप में, जिसके खिलाफ भारत ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में ही केस दर्ज कराया था और इस पर अभी कार्यवाही चल रही है।
अगला क्वेश्चन है, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? सार्क के बारे में तो आप लोग जानते होंगे, दक्षिण एशियाई देशों का संगठन है और इसका मुख्यालय कहाँ? काठमांडू, नई दिल्ली, इस्लामाबाद या फिर ढाका। तो टेन नंबर क्वेश्चन का आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, काठमांडू नेपाल में सार्क का मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा में, पेरिस में, न्यूयॉर्क में या फिर बर्लिन में? जल्दी से बताइएगा। डब्ल्यू एच ओ इंपॉर्टेंट है, इस बार पूछा जा सकता है, इस प्रकार के क्वेश्चंस को जरूर तैयार कर लीजिएगा। और इसका मुख्यालय भी जेनेवा में है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर, सार्क के प्रारंभिक उद्देश्य निम्न में से कौन से हैं? तो सार्क देशों का जो संगठन है इनका मुख्य उद्देश्य क्या-क्या है? आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति और सा-, सांस्कृतिक परिवर्धन के गतिवर्धन द्वारा दक्षिण एशिया के लोगों की कल्याण की अभिवृद्धि, अन्य विकासशील देशों से सहयोग सुदृढ़ करना, अन्य क्षेत्रीय संगठनों से सहयोग सुदृढ़ करना, क्षेत्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि। ये आपको चार पॉइंट दे दिए गए, अब आपको इनमें से बताना है कि कौन सा इसके उद्देश्यों के अंतर्गत आता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, जल्दी आंसर करिएगा। तो दोस्तों इसका देखिए आप लोग डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या आपको इन चारों में से कोई भी ऐसा कथन लगा था जो कि गलत हो? बिल्कुल नहीं, सभी सही है, इसलिए आपका डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? रेड क्रॉस एक संस्था है, इसका मुख्यालय कहाँ है? दोहा में, जेनेवा में, रोम में या फिर न्यूयॉर्क में। एक प्रकार का ट्रस्ट के रूप में संस्था है जिसका कार्य विभिन्न सामाजिक कार्य, सांस्कृतिक कार्य और मुख्य रूप से हेल्थ से संबंधित कार्यों में मदद करता है। तो रेड क्रॉस का मुख्यालय जो है ये भी जेनेवा में स्थित है, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आसियान क्षेत्रीय संगठन आ-, आसियान है, ये किसके अंतर्गत आता है, किससे संबंधित है, जल्दी से बताइएगा। पूर्व एशियाई या फिर ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण पूर्व एशिया या फिर दक्षिण एशिया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सोच समझ के आंसर करिएगा और बार-बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, इसलिए अच्छे से तैयार करते रहिए। अगर कोई डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। बहुत अच्छे क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए, एकदम सिलेक्टेड सभी अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से संबंधित क्वेश्चन आपको एक ही स्थान पर मिल जाएंगे। इसी प्रकार से आपकी पूरी तैयारी कराई जा रही है और शाम को पाँच बजे लाइव क्लास भी लेकर आते हैं। इन्हीं टॉपिक्स पर आधारित आपके एक एक करके सभी सब्जेक्ट कवर कराए जाते हैं। तो इसका आपका देखिए जल्दी से फोर्टी नंबर क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही जो है, सी नंबर ऑप्शन, दक्षिण पूर्व एशिया के देश इसमें सम्मिलित किए गए हैं और इसका जो, अ, एशियान में भारत देश भी शामिल है। भारत देश मतलब मुख्य रूप से इसका आ, कह सकते हैं सदस्य देश नहीं है, लेकिन व्यापारिक रूप से भागीदार सदस्य है। इसमें आपके Thailand, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Vietnam, Philippines, Brunei, Cambodia और लाओस, ये एशियान के सदस्य देश हैं, याद कर लीजिएगा। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। व्यापारिक सहभागिता भारत भी करता है और उनको उत्पाद में मदद करता है। अगला fifteen number question, C का सीधा संबंध किससे है? सीटीबीटी ये किससे संबंधित है? परमाणु शस्त्र के परीक्षण निषेध बाबत समझौतों से, अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद से, पशुओं का व्यापार या फिर बाल मजदूरी पर रोक। तो 15 नंबर क्वेश्चन का आपका ए नंबर ऑप्शन है, ये आपका सम्मिलित किससे संबंधित है? परमाणु शस्त्र के परीक्षण निषेध बाबत समझौते से। तो सीटीबीटी इसी को कहा जाता है, याद कर लीजिएगा। इसी प्रकार के क्वेश्चन इस बार आपके एग्जाम में आ सकते हैं। इसकी फुल फॉर्म होती है कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी, ये न्यूक्लियर बॉम्ब से संबंधित है, याद कर लीजिएगा। अगला आपका क्वेश्चन है 16 नंबर क्वेश्चन, ये भी कूट भाषा पर आधारित है। निम्नलिखित कथन का विचार कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संघ आईएसओ का मुख्यालय रोम में है। आईएसओ 9000 गुणवत्ता प्रबंधन तंत्र और मानकों से संबंधित है। आईएसओ 14000 पर्यावरण प्रबंधन तंत्र और मानकों से संबंधित है। अब आपको बताना इन तीन में से कौन सा सही दिया गया है, कौन सा गलत दिया गया है। 16 नंबर क्वेश्चन है, दोबारा पढ़ लीजिए और तुरंत आंसर करिए, कौन सा ऑप्शन आपका सही दिया गया, कौन सा गलत दिया गया। तो देखिए आईएसओ संगठन जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? रोम में स्थित है क्या? नहीं स्थित है रोम में, कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये जेनेवा में स्थित है। इसका मुख्यालय जो रोम में नहीं है बल्कि जेनेवा में स्थित है। जेनेवा एक जगह है जो कि स्विट्जरलैंड में, बहुत से मुख्यालय यहीं पर स्थित हैं, याद कर लीजिएगा। बाकी दोनों कथन सही दिए गए, इसलिए आपका सी नंबर ऑप्शन में 2 और 3 दिया गया, यही वाला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं 17 नंबर क्वेश्चन पर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। North Atlantic Treaty Organisation NATO, नाम सुना होगा, नाटो के नाम से आप लोग जानते होंगे, के स्थान पर नई संस्था का नाम North Atlantic Cooperation Council council है। संयुक्त राज्य अमेरिका यूनाइटेड किंगडम वर्ष उन्नीस सौ उनचास में नाटो की स्थापना के समय उसके सदस्य बने। अब इसमें आपको बताना है कौन सा कथन सही है, कौन सा गलत है, जल्दी से बताइएगा। 17 नंबर क्वेश्चन है और इसका देखिए बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। नाटो एक अलग संगठन है और नैक एक अलग संगठन है, केवल इसका बी नंबर ऑप्शन सही है कि ये वाला सेकंड नंबर की संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और यूके, ये दोनों नाटो की जब स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास में, उस समय इसके सदस्य बने थे। इस समय इसमें बहुत से देश जो कि आपके इसके अंतर्गत आते हैं और ये नॉर्थ अटलांटिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, याद कर लीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी आपका केवीएस का पेपर हुआ था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था, Organisation of Islamic Conference OIC का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दुबई में, जेद्दा में, इस्लामाबाद में या फिर अंकारा में। 18 नंबर क्वेश्चन का जल्दी से आंसर कीजिए, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये जेद्दा में स्थित है, काफ़ी लोग गलत कराए थे क्योंकि इसके बारे में ज़्यादा आप लोगों ने पढ़ा नहीं था। तो ओआईसी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, अब आप, आपको याद हो गया होगा, जेद्दा में स्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जेद्दा जो है सऊदी अरब के अंतर्गत आता है। सऊदी अरब में एक जगह है जेद्दा, वहाँ पर इसका मुख्यालय है। अगला 19 नंबर क्वेश्चन है, विश्व के विभिन्न देशों के शारीरिक विभागों में भ्रष्टाचार पर नजर रखने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहाँ स्थित है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एक ट्रांसपेरेंसी यानी कि किसी भी प्रकार के भ्रष्टाचार पर नज़र रखती है, बड़े-बड़े जो कार्य होते हैं उन पर, और इसका मुख्यालय जो है ये बर्लिन में स्थित है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कहाँ स्थित है दोस्तों? बर्लिन में स्थित है। और ये बर्लिन कहाँ पर है दोस्तों? जल्दी बताइएगा कौन सा ऑप्शन आपका। बर्लिन जो जगह है ये कहाँ पर? जर्मनी की राजधानी है, तो हम कह सकते हैं जर्मनी में स्थित है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। अगला ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस संस्था के आह्वान पर दो अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस घोषित किया गया? देखिए दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जी का जन्म दिवस होता है और वो अहिंसा के पुजारी माने जाते थे, तो उनके ही जन्म दिवस पर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस घोषित किया गया। ये किस संस्था के आह्वान पर? संयुक्त राष्ट्र महासभा, भारत यूरोपीय संघ, आसियान या फिर राष्ट्रमंडल। तो दोस्तों ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अंतर्गत, UNO के अंतर्गत आने वाला एक ये संगठन है संयुक्त राष्ट्र महासभा। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। जाना किस देश की संवाद एजेंसी है? जाना मोरक्को, सूडान, लीबिया या फिर यूनान। ज़्यादा ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, बीच में आ गया तो देख लेते हैं। लीबिया की एक संवाद एजेंसी है, सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके सुझाव पर UNO का नामकरण हुआ? Franklin Roosevelt, Harry Truman, Winston Churchill या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो दोस्तों बाईसवां क्वेश्चन है, इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा जल्दी से बताइएगा। किसके आधार पर किसने इसका नाम जो है UNO रखवाया था? तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्रैंकलिन रूजवेल्ट जो थे इन्होंने इसका नाम UNO रखवाने के लिए सलाह दी थी, जिनके आधार पर इसका नाम रखा गया था UNO. याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। और ये संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के राष्ट्रपति रहे थे उस समय, उस समय की ही बात है। अगला क्वेश्चन 23 नंबर क्वेश्चन है, देखिए जल्दी से। World wild life fund WWF, बहुत ही विवादित क्वेश्चन है इसकी फुल फॉर्म को लेकर, यही इसकी फुल फॉर्म सही है, देख लीजिएगा। इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? लुसेन, जेनेवा, ग्लैंड या फिर ज्यूरिख, जल्दी से बताइएगा। तो 23 नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्लैंड में WWF का मुख्यालय स्थित है। और एक क्वेश्चन इससे और इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, इसका प्रतीक चिन्ह, जो कि अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है। WWF का प्रतीक चिन्ह क्या है, किस पशु को माना गया है? अमेरिकन हिरण, पांडा, पेंगुइन या फिर बाघ। तो 24 नंबर क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सोच समझ के आंसर करिएगा।
तो इसका दोस्तों आपका बी नंबर ऑप्शन है पांडा। इसे जाइंट पांडा भी कहते हैं, जो कि इसका प्रतीक चिन्ह है, इसका लोगो है। इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हेग स्थित अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय किस देश में है? कनाडा में, नीदरलैंड में, स्वीडन में या फिर स्विट्जरलैंड में? हेग किस स्थान, किस देश में स्थित है, ये पूछा गया सीधे सीधे आपसे, जहां पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय है। तो इसका दोस्तों आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, नीदरलैंड में हेग नामक जगह है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। The European Court of Auditors नामक संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? ब्रुसेल्स में, लग्जमबर्ग में, नीदरलैंड में या फिर डेनमार्क में? तो 26 नंबर क्वेश्चन का आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, लग्जमबर्ग में इसका मुख्यालय स्थित है। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र की आम सभा का वार्षिक अधिवेशन किस माह के तीसरे मंगलवार से शुरू होता है? अगस्त, सितंबर, अक्टूबर या फिर नवंबर? जल्दी से बताइएगा, अभी कुछ समय पहले ही हुआ था, तुरंत आप लोग आंसर करिएगा। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, सितंबर के तीसरे मंगलवार से संयुक्त राष्ट्र की आम सभा का वार्षिक अधिवेशन होता है और इसमें अब बहुत से देशों के लोग सम्मिलित होते हैं, अपने विचारों को रखते हैं। तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला 28 नंबर क्वेश्चन है, जल्दी से देखते हैं, कुछ क्वेश्चन और बचे हैं। विश्व की एकमात्र देश जिसके राष्ट्रीय ध्वज पर उसका मानचित्र अंकित है, मतलब विश्व का ऐसा एकमात्र देश कौन सा जिसके मान जो ध्वज है उसका फ्लैग है उस पर उसका खुद का मैप बना हुआ है? वरुंडी, साइप्रस, कैमरून या फिर लग्जमबर्ग। तो दोस्तों 28 नंबर क्वेश्चन और इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, लग्जमबर्ग। अगला 29 नंबर क्वेश्चन है, जीव जंतु के हितों के संबद्ध संस्था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ, बासठ, तिरसठ या फिर चौंसठ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपका UP TET, D triple S B व अन्य एग्जाम में जरूर आएगा। तो 29 नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, 1961 में डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की स्थापना की गई थी। अंतारा किस देश की न्यूज एजेंसी है, जल्दी से बताएगा, रूस, इंडोनेशिया, नीदरलैंड या फिर मलेशिया। ऐसा क्वेश्चन भी चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन देख लीजिए इंडोनेशिया की न्यूज एजेंसी का नाम है अंतारा। अगला इकतीसवां क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यू एन एच आर सी, ये ह्यूमन राइट्स से संबंधित यूएन की एक संस्था, इसका गठन कब हुआ था? जून 2004, 5, 6 या फिर 7, किस वर्ष हुआ था, जल्दी से बताइएगा। तो, तो दोस्तों थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन है, जून 2006 में जो ह्यूमन राइट्स की संस्था है इसका गठन हुआ था, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंटरपोल एक कह सकते हैं जासूस एजेंसी, इंटरनेशनल पुलिस है ये आपकी, इसका मुख्यालय लियोन में, जेनेवा में, वियना में या फिर ब्रुसेल्स में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इसका मुख्यालय जो है लियोन में स्थित है। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए, इसीलिए आपके क्वेश्चन करा रहे हैं, तो अच्छे से देखते रहिए, तैयार करते रहिए। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। लियोन जो है ये फ्रांस में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों की अधिकारों के लिए कार्यरत अमेरिकी गैर गैर सरकारी संस्था जो है क्राई, इसका परिवर्तित नाम क्या है? इसका फुल फॉर्म एक तरीके से आपको बताना है। तो ज़्यादा आपका ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता ये, तो इसका आपका 33 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, चाइल्ड राइट्स एंड यू, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि बच्चों के राइट्स से रिलेटेड संस्था है। अगला 34 नंबर क्वेश्चन है, अरब लीग का मुख्यालय कहाँ पर है? अरब लीग का मुख्यालय काहिरा, सीरिया, यमन या फिर तेहरान। तो दोस्तों आपका थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, चौंतीसवां क्वेश्चन, और पूरे 40 क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं बिना किसी ब्रेक के, बिना किसी अन्य बात किए। तो जल्दी से देखते रहिए, तैयार करते रहिए और अन्य क्लासेस को जरूर देखिएगा। शाम को 5 बजे डेली लाइव क्लास स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें आपके अलग-अलग टॉपिक कवर कराए जाते हैं। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, काहिरा में है अरब लीग का मुख्यालय। अगला क्वेश्चन है, विश्व खाद्य कार्यक्रम वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है संयुक्त राज्य के निम्न में से किस एजेंसी द्वारा नियोजित किया गया? किस एजेंसी की एक प्रोग्राम है? संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, खाद्य एवं कृषि संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन या फिर अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम। तो दोस्तों पैंतीसवें क्वेश्चन का आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, खाद्य से संबंधित है तो सीधी सी बात है खाद्य एवं कृषि इसी से संबंधित होगा ना खाद्य कार्यक्रम, तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकारों से संबद्ध विश्वव्यापी संगठन एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? अब देखिए नाम आ गया, ये अलग से एक संस्था है जो कि मानवाधिकार ह्यूमन राइट्स से संबंधित है, तो ये आपका यूएन के अंतर्गत नहीं बल्कि एक अलग से स्वतंत्र एजेंसी है और इसका मुख्यालय जो है मिस्र, न्यूयॉर्क, लंदन या फिर जेनेवा, कहाँ पर है? इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, लंदन में स्थित है। अगला 37 नंबर क्वेश्चन है, फैन कार्ड घोषणा पत्र 1991 संबंधित था, किससे संबंधित था? तो इसका ए नंबर ऑप्शन दिया गया है, देखिए जल्दी से, वैश्वीकरण एवं व्यक्ति केंद्रित विकास से संबंधित था, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन के सदस्य देशों के मंत्रियों की बैठक कितने वर्ष के अंतराल के बाद होती है? डब्ल्यूटीओ जो है इसकी बैठक कितने वर्ष के अंतराल के बाद होती है, जल्दी से बताइएगा। तो दोस्तों 38 नंबर क्वेश्चन है और इसका बी नंबर ऑप्शन है, 2 वर्ष के अंतराल पर डब्ल्यूटीओ की वार्षिक बैठक होती है। याद कर लीजिए, आप बिल्कुल अच्छे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लेकर आए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और अगर क्वेश्चन पसंद आए, क्लास अच्छी लगे तो भी फीडबैक के तौर पर लाइक कर दिया करें और एक कमेंट जरूर कर दिया करें दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, ओपेक तो नाम सुना होगा, organisation of petroleum exporting countries, यानी कि जो अरब देश हैं, मुख्य रूप से ऐसे देश जहां पर पेट्रोल पाया जाता है उनका संगठन है। और इसकी स्थापना कहां पर हुई थी? तेहरान, बगदाद, जकार्ता या फिर दोहा। तो 39 नंबर क्वेश्चन है, इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, बगदाद में इसकी स्थापना हुई थी, ओपेक संगठन है, याद कर लीजिएगा। इसके साथ ही साथ आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। आज का आपका क्वेश्चन है कि जो हमने अभी एक ऊपर आपको संस्था बताई थी यूएन के अंतर्गत लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है यूएन के अंतर्गत, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? अधिक से अधिक संख्या में अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अंतिम क्वेश्चन बचा हुआ है। और जो दोस्तों शिक्षक भर्ती या यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं या सी टेट की कर रहे हैं, उनके लिए मैंने दो बुक्स भी लाए लाए हैं, मार्केट में आपको मिल जाएगी या आप लोग डायरेक्टली ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। एक है आपकी 1600 क्वेश्चंस की, दूसरी बुक है बाल विकास की। दोनों बुक्स को आप लोग जरूर ऑर्डर कर लीजिएगा। ये एक रिक्वेस्ट मान लीजिए या सपोर्ट मान लीजिए, जरूर कर दीजिएगा। अगला 40 नंबर क्वेश्चन है, बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड या फिर श्रीलंका। तो 40 नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन है, थाईलैंड में बिम्स्टेक देशों का मुख्यालय स्थित है। ये भी एक संगठन है। विश्व में बहुत से ऐसे संगठन हैं जो कि कुल आपस में सहयोग के लिए, संगठन के लिए या व्यापारिक सहयोग के लिए बनाए गए हैं। तो इन्हीं संगठनों से संबंधित लगभग 2 से 3 प्रश्न आपके सभी एग्जाम्स में जरूर आते हैं और निश्चित मानिए कि क्वेश्चन आपके इतने पॉइंट्स में से ही आने के पूरी संभावना है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको कोई अन्य टॉपिक चाहिए हो तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर आपको मेरे द्वारा तैयार किए गए पीडीएफ नोट चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है इक्यानवे चालीस उनतीस डबल जीरो बावन, इस नंबर पर संपर्क कर लीजिए, आपको पूरी प्रोसेस बता दी जाएगी। और अगर आज की क्लास पसंद आए दोस्तों तो लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, all the best, take care.